हेलो एवरिबर्डी एचससी एकजाम दो जार बीस दोस्तो जैसा कि आपको पता कि एचससी एकजाम आपके होने वाड़े हैं और आपके मन में हो सकता है अब भी दुविदा हो वो दुविदा दूर करने के लिए मैं आया हूँ नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका सती राजे स्वागत करता हूँ इस वीडियो में और हमारे चनल पर जिसका नाम है नोलेज़ टिवी देशीता हूँ कैसे आप सभी दोस्तों इस चनल पर आपको हर रोज जोब या जोब से जोड़ी जानकारी मैं देता रहता हूँ जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प लोती है तो आप चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो दोस्तों बात करते हैं एक्जाम के बारे में कि आपके एक्जाम होने वारे हैं यदि आपके मन में अब भी डाउट है संका है तो मैंने एक सुबह आपके लिए वीडियो डाली थी कि HSC 21 परवरी से एक्जाम लेने की संभावना बना रहा है और इस वीडियो को बहुत ज़्यादा स्पोर्ट भी मिला है ठीक है और दोस्तों इस में ये भी बता गया था कि आयोग के सचियू के अंदर निर्धारन के लिए आज DC और DEO के साथ चर्चा करेंगे तो दोस्तों इस पॉइंट पर मेरी सुबह से ही नजर थी ठीक है तो दोस्तों बता देता हूँ आप सभी के लिए गुड नियूज है कि ये मिटिंग हो चुकी है हाँ दोस्तों ये मिटिंग आपकी हो चुकी है और इस मिटिंग में ये फैसला ये आदेश ये जारी किये गए हैं कि HSSC के एक्जाम होंगे लेकिन दोस्तों मैं यहाँ आपको ये भी कनफर्म कर देता हूँ कि जो 21-22 ते इसकी जो एक्जाम डेट यहाँ पर दिखाई जारी है वो एक्जाम डेट चेंज हो सकती है यानि कि एक्जाक्ट डेट नहीं है यह आपकी हो सकता है कि एक दो दिन आगे पीछे की डेट हो जाए लेकिन दोस्तों अभी यानि कि आने वाड़े इनी दिनों में HSSC एक्जाम लेगा इसके आदेश डाटा जो डिस्टिक एजुकेशन ओफीचर है और जो डिस्टी है इन से मुलाकात करके इनको आदेश दे दिएगे हैं कि आप जल्द से जल्द इन चीजों पर कारवाई करो और इस प्रिक्षा को आप पारदर्सी डंग से आप कंड़क्ट कराओ ऐसे आदेश यहाँ पर हो चुके हैं मीटिंग आपकी सक्सास हो चुकी है और एक्जाम डेट भी यानि कि आपकी यहीं रहेंगी एक दो दिन उपर नीचे या डेट है वो चेंज हो सकते हैं बदलाव हो सकते हैं लेकिन आपका एक्जाम अभी होंगे दोस्तों यह आदेश जारी हो चुके हैं आज की मीटिंग में और यह हिंट दिया है जो डिस्टिक एजूकेशन ओफिसर है उनके एक स्रहयोगी ने या उनके जानकार ने ठीक है दोस्तों तो यह आपके लिए बड़ी अपडेट थी और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बतरना चाहूँगा यह आप पर त्यारी कर रहे हो न तो अपना जो टेलिगराम गुरूप है वहाँ पर मैं कुछ स्टडी मैटिरल जो मेरे पास आता है क्योंकि मेरे पास बहुत सारे गुरूप में बच्चों ने जॉइन करा रखा है तो वहाँ पर पीडिएफ बगार आती रहती है फरी में तो मैं वहाँ पर अपने टेलिगराम गुरूप पर सेयर करता रहता हूँ तो आप टेलिगराम गुरूप को जोईन करके रहे ताकि वहाँ पर मैं कोई ऐसी पीडिएफ मिल जाए कि पुराने जो decía के पेप्र है दोस्तों वह भी आपके लिए मैंने यहाँ पर आपके अंदर अपलोड कर दी है आप उनका भी यूज कर सकते हैं उनके आप रिवैज कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो यह एक अपडेट थी आपके सभी के लिए कि आपके एक्जाम होंगे डेट से मतलब नहीं आपको कि आपके 21 कोंगे 20 कोंगे 22 कोंगे 25 कोंगे आपको डेट से मतलब नहीं है आपके इनी दिनों में आने वाले इनी दिनों में आपके एक्जाम होंगे positive इसार आपको यहाँ पर मैं दे रहा हूँ और positive इसार आगे से मिल चुका है तो उमीद करता हूँ आप अपनी त्यारी पर खरे उतरेंगे दोस्तो ठीक है exam कब होगा यह important नहीं है दोस्तो वही बात है exam जब होगा आप उसके लिए कितना prepare है यह आपके लिए बहुत ज़्यादा important है इसे के साथ वीडियो को समाप्त करता हूँ मिलगो एक next वीडियो में तब तक आपका प्यार ऐसे ही बनाए रखें धन्यवाद